दोस्तों, अभी हाल ही में आपने एक न्यूज़ सुना होगा जिसमें Israel Hamas के बीच में जो युद्ध चल रहा है एक बहुत बड़ा, तो उसके बीच में एक सीज फायर अनाउंस किया गया है। वेल, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या ये जो सीज फायर हुआ है ये परमानेंट हुआ है या टेम्पररी हुआ है और कितने दिन के लिए हुआ है, और साथ में ये भी जानेंगे कि इस सीज फायर के बदले में क्या एग्रीमेंट हुआ है, जो हॉस्टेजेज जो इसराइल के पास है और जो हॉस्टेजेज आपका हमास के पास है, तो उन दोनों को कैसे एक्सचेंज किया जाना है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं, तो आइए इस वीडियो में देखते हैं। तो देखो, जैसा कि आप सभी जानते हो कि सात अक्टूबर को हमास ने इसराइल पर अटैक कर दिया था, जिसमें कि इसराइल के चौदह सौ से भी ज़्यादा नागरिकों की जान चली गई थी। इसके बाद इसराइल ने रिटेलिएशन में आपका गाजा के ऊपर एक बहुत बड़ा युद्ध छेड़ दिया, जैसे कि आप जानते हो, और उसमें अभी तक करीब चौदह हज़ार लोगों की जान जा चुकी है, चौदह हज़ार फलस्तीनियन की डेथ हो चुकी है। और ये वॉर कंटिन्यूसली चल ही रहा था आपका सात अक्टूबर के बाद से। इसमें आप कह लो कि इसराइल के ऊपर इतना बड़ा हमला इससे पहले आपका पिछले पचास सालों में कभी नहीं हुआ था, जितना हमला आप कह सकते हो जितना बड़ा हमला आपका सात अक्टूबर को हुआ। तो इसको आपको इसके रिटेलिएशन में इसराइल ने आप कह लो कि गाजा के ऊपर सारा प्रतिबंध लगा दिया, उसको चारों तरफ से ब्लॉक कर दिया, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई रोक दिया। इवन जो नॉर्थ गाजा था वहाँ के लोगों को कहा गया कि आप वहाँ से हट जाओ। और जैसे कि आप जानते हो कि बहुत बड़ा डिस्प्लेसमेंट हुआ, मिलियंस में लोग वहाँ से भागे अपनी जान बचाने के लिए, और इसराइल आपका गाजा के अंदर घुस चुका है और जगह जगह बम्बार्डिंग कर रहा है, बहुत ही हैवी बम्बार्डिंग कर रहा है। और इसमें तमाम इंटरनेशनल कम्युनिटी और साथ में आप कह सकते हो कि जो मिडिल ईस्ट वाले कंट्री है, जो ओ आई सी का जो समिट हुआ था उसमें भी ये बात की गई थी कि सबसे पहले ये जो वॉर है ना, तो इसमें सीज फायर हो जाना चाहिए, इस वॉर को रुकना चाहिए, क्योंकि वहाँ गाजा में जो लोग हैं वहाँ पर उनका जान तो जा ही रहा है, उनको खाने के लिए तरसना पड़ रहा है, बिजली नहीं है, पानी नहीं है, कोई भी फैसिलिटी जो बेसिक ह्यूमन नीड के लिए चाहिए होता है वो बिल्कुल नहीं है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए बार बार इसराइल पर एक प्रेशर बन रहा था कि भैया तुम एक बार सीज फायर करो, उसके बाद जो होगा वो देखा जाएगा। और इसी को ध्यान में रखते हुए आप कह लो कि कतर के मीडिएशन से आपका इसराइल और हमास के बीच में एक सीज फायर एग्रीमेंट साइन हुआ है। और इसमें आप कह लो कि चार दिन का ये सीज फायर एग्रीमेंट है, जिसमें कि चार दिनों के अंदर आपका जैसे कि गा, गाजा की तरफ से, मतलब गाजा में जो ह्यूमैनिटेरियन एड है तो उसको इसराइल अलाउ करेगा कि हाँ कुछ भी ह्यूमैनिटेरियन अगर एड है, जैसे खाना वगैरह हो गया, पानी वगैरह हो गया, तो वो गाजा के अंदर इंटर कर सकता है। और इसके बदले में एक जो सबसे बड़ी बात हुई है कि जो हॉस्टेजेज जो इसराइल के पास है और जो हमास के पास है, तो उन दोनों का एक्सचेंज होना है। जैसे जैसे कि आप कह लो कि इस चार दिनों के सीज फायर के दौरान आपका Israel Hamas को एक सौ पचास फलस्तीनियन जो उसके जेल में है उसको रिहा करेगा और हमास इसके बदले में पचास इजरायली सिटीजन को रिलीज करेगा। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि इसका मीडिएशन कतर ने किया है, लेकिन इसका बैक सपोर्ट आप कह सकते हो कि अमेरिका भी है। अब आपके मन में एक सवाल होगा कि ये जो सीज फायर है ये कब से लागू होगा। तो देखो, जो सात अक्टूबर से लेकर अब तक एक भी वॉर नहीं रुका था, एक भी दिन। तो अभी लेटेस्ट में आपका ये war ceasefire agreement sign हुआ है, तो इसको आप कह लो कि थर्सडे से लेकर या फिर लेट वेडनेसडे तक इसका सीज फायर मतलब ये लागू हो जाएगा और उसके बाद चार दिनों के अंदर ही ये सारा एग्रीमेंट जो हुआ है वो सभी फुलफिल किया जाएगा। अब आपके मन में सवाल हो रहा होगा कि क्या ये वॉर का एंड है, क्या मान ले कि इसराइल और हमास के बीच में युद्ध खत्म हो गया है? तो बिल्कुल नहीं। आप कह लो कि नेतन्याहू ने जब ये जो सीज फायर एग्रीमेंट हो रहा था तो वो अकेले तो डिसीजन ले नहीं सकते थे। उन्होंने जो अपने वॉर कैबिनेट बनाए थे युद्ध के दौरान, तो उनसे उन्होंने वोट करवाया और सभी लोगों ने उसके पक्ष में आपका वोट किया एक यूनिटी से कि हाँ ये सीज फायर एग्रीमेंट होना चाहिए। और वहाँ वोट जो हुआ था तो उसमें जो नेतन्याहू थे उन्होंने खुलकर ये बात कही कि देखो ये जो एग्रीमेंट, ये जो सीज फायर हुआ है ना, ये मात्र चार दिनों के लिए हुआ है और हम इस वॉर को बिल्कुल नहीं रोकने वाले जा रहे हैं। हम जब ये चार दिनों के बाद हम फिर से वॉर स्टार्ट करेंगे और जब तक हमास का खात्मा पूरी तरह से नहीं खत्म कर देते हैं तब तक ये वॉर जारी रहेगा, ऐसा कहना है आपका नेतन्याहू का। और रही बात हॉस्टेजेज की, तो देखो मात्र पचास हॉस्टेजेज ही हमास रिलीज कर रहा है। आप कह लो कि सात अक्टूबर को जब हमास ने इसराइल पर टारगेट कर दिया था, अटैक कर दिया था, तो उसी दौरान बहुत सारे इस, ये जो हमास के जो आपका मिलिटेंट थे तो वो इसराइल में घुस गए थे। और उस दौरान मतलब जो उस दिन चूँकि म्यूजिक फेस्टिवल था आपका इसराइल में, तो उस दौरान दो सौ चालीस कहा जाता है कि दो सौ चालीस आपका हॉस्टेज को हमास ने आपका कैप्चर कर लिया था, उसको किडनैप कर लिया था। तो इस दौरान उस चार दो सौ चालीस में आपका अलग अलग कंट्री के अलग अलग सिटीजन भी थे, इवन इजरायली सिटीजन तो वो तो बिल्कुल हो गए ही। तो उसमें क्या हुआ था कि शुरू में चार आपका कह लो कि चार हॉस्टेजेज को आपका हमास ने छोड़ा था, लेकिन बाकी अभी भी आपका हमास के पास ही है। तो इस दौरान में आपका पचास ये जो सिटीजन है वो हमास रिलीज कर रहा है, पचास हॉस्टेजेज को रिलीज किया जा रहा है इस एग्रीमेंट में, बाकी के हॉस्टेजेज अभी भी हमास के कब्जे में ही है। और नेतन्याहू का कहना है कि ये जितने भी हॉस्टेजेज हैं उनको भी रिलीज किया जाना है, उसको भी रिलीज कराया जाएगा। वेल ये बहुत ही अच्छी पहल है क्योंकि पिछले सैंतालीस दिनों से ये वॉर कंटिन्यू चल रहा था और कह लो कि अभी लेटेस्ट में आपका सीज फायर अनाउंस हुआ है, तो इससे बहुत बड़ी मदद मिलेगी। हालांकि नेतन्याहू का जो वॉर कैबिनेट है तो उसमें से कुछ मिनिस्टर ऐसे भी हैं जिसको कह रहे हैं कि नहीं, इसके बदले में ना हमास को कुछ ज़्यादा ही मिल जा रहा है, जितना इसराइल को नहीं मिल रहा है इस एग्रीमेंट से, उससे ज़्यादा तो हमास को ही मिल जा रहा है। और इसमें ये हो जाएगा कि जो मोमेंटम इसराइली आर्मी का बना हुआ है गाजा पे हमला करने का, हमास को ख़त्म करने का, तो वो रुक सकता है। ऐसा मतलब कि इसराइल के कुछ जो मिनिस्टर है वॉर कैबिनेट के, तो उनका कुछ कंसर्न है, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने वोट कर दिया कि हाँ ठीक है, सीज फायर एग्रीमेंट होना चाहिए। वेल इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।